इस समय अगर हम मौसम की बात करें तो मौसम बड़ी तेजी से बदल रहा है, चाहे वो Bay of Bengal हो या अरेबियन सी हो, दोनों जगह पर कहीं ना कहीं एक Weather सिस्टम बन रहा है। और अरेबियन सी की बात करें तो वहां पर एक चक्रवात बन चुका है। इस बारे में और ज्यादा बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं मौसम विभाग के डायरेक्टर जनरल महापात्रा जी। आइए उन्हीं से बात करते हैं। सर, आपका न्यूज़ स्टेशन में स्वागत है।
नमस्कार।
सर, अगर हम अरब सागर की बात करें तो वहां पर किस तरीके का चक्रवात मौजूद है और उसकी वजह से किन-किन इलाकों पर प्रभाव पड़ने की आशंका है?
अरब सागर में जो एक लो प्रेशर सिस्टम फॉर्मेशन हुआ था वो कल मिडनाइट में एक depression का रूप ले लिया था और ये रैपिडली इंटेंसिफिकेशन होकर आज सुबह एक cyclonic storm में परिणत हो गया। और अभी अभी जो इन्फॉर्मेशन हमारे पास है, आज दोपहर को ये एक सीवियर cyclonic storm में परिणत हो गया है और इसका विंड स्पीड अभी वो इलाका में लगभग 90 टू 100 किलोमीटर पर आवर, गस्टिनेस पे 110 किलोमीटर पर आवर चल रहा है। वो इलाका है south west Arabian Sea, Somalia coast से ईस्ट में। और हमारी उम्मीद है कि ये जो साइक्लोन है जिसका नाम आज गति रखा गया, ये इंडिया का प्रपोज नाम है और ये धीरे धीरे पश्चिम की दिशा में गति कर रहा है और आज रात को आ, से 12 बजे से 4 बजे के अंदर सोमालिया कोस्ट को ये पार करेगा। इसके प्रभाव में अभी सोमालिया कोस्ट के आसपास जो समुंदर है, साउथ वेस्ट अरेबियन सी, वो डिस्टर्ब्ड है, फेनोमेनल सी है आप बोल सकते हैं। सी वेव का जो हाइट है लगभग अभी टेन मीटर्स होगा डीप सी में। और जब ये तट के पास आएगा धीरे धीरे बारिश बढ़ेगा तो वो एरिया में भी एक्सट्रीमली हेवी रेनफॉल हो सकता है। इसलिए जो मछुआरे हैं हम बोले हैं कि वो एरिया को नहीं जाना चाहिए। और जैसे भारत मौसम विज्ञान विभाग एक रीजनल स्पेशलाइज्ड मीटरोलॉजिकल सेंटर के रूप में काम करता है, हम भी सोमालिया, ओमान, यमन वगैरह सभी देश को हमारा जो साइक्लोन संबंधी सूचना है वो हम हर तीन घंटे जारी कर रहे हैं।
महापात्रा जी, अगर हम इस साइक्लोन की बात करें गति की, तो इससे भारत को कोई खतरा नहीं है ना?
भारत को ऐसे कोई डायरेक्ट खतरा नहीं है क्योंकि ये वेस्ट कोस्ट की तरफ नहीं आ रहे, ये सोमालिया की तरफ जा रहे हैं। और यही बात है कि जो मछुआरे होते हैं, कि जो शिप्स होते हैं अरेबियन सी में, उसके ऊपर असर पड़ सकता है इफ वो लोग ये एरिया को जाएंगे तो। इसलिए हम बहुत दिन पहले हम ये चेतावनी दे रहे हैं कि उस एरिया में कोई फिशरमैन नहीं जाना चाहिए, शिप्स वगैरह भी नहीं जाना चाहिए।
सर, एक और दूसरा सिस्टम जो बन रहा है जिसकी आशंका बढ़ गई है, उसकी अगर हम बात करें तो बंगाल की खाड़ी में भी इसी तरीके का कोई सिस्टम बन रहा है जो साइक्लोन में तब्दील हो सकता है?
या दक्षिण Bay of Bengal मैंने साउथ Bay of Bengal का जो सेंट्रल एरिया है वहाँ एक low pressure area कल बना था सुबह और आज ये एक well marked low pressure area होकर दक्षिण पश्चिम Bay of Bengal, south Bay of Bengal जो बोलते हैं ना, southwest Bay of Bengal और इसके आसपास एरिया के ऊपर ये केंद्रीभूत है। हमारा उम्मीद है कि अगले 24 घंटे के अंदर यानी 23 तारीख के सुबह के आसपास ये एक depression में परिणत हो सकता है और धीरे धीरे ये इंटेंसिफिकेशन होकर एक साइक्लोन बनेगा। और इसका मूवमेंट के बारे में हमारा ये पूर्वानुमान है कि ये धीरे धीरे उत्तर पश्चिम दिशा पे गति करेगा और तमिलनाडु कोस्ट को कराईकल और महाबलीपुरम के अंदर 25 तारीख को नून यानी आफ्टरनून के टाइम अतिक्रम करेगा।
सर, इस साइक्लोन की अगर हम ताकत की बात करें, जब यह साइक्लोन बनेगा तो सर किस श्रेणी का साइक्लोन बनेगा? दूसरी बात यह है, इसका नाम क्या होगा?
ये जो साइक्लोन बनेगा ये उत्तर पश्चिम दिशा से गति कर रहा है और जो एरिया में जा रहे हैं वो एरिया भी अभी फेवरेबल है इंटेंसिफिकेशन के लिए, इसलिए हम साइक्लोन या सीवियर साइक्लोन भी हो सकता है। और इसके प्रभाव में समुद्र तो अशांत रहेगा और इसके साथ साथ जो विंड स्पीड धीरे धीरे बढ़ेगा और स्क्वाली विंड स्पीड आज से भी हम उम्मीद कर रहे हैं Southwest Bay of Bengal पे, मगर काल से बढ़कर 45 टू 55 किलोमीटर पर आवर होगा और धीरे धीरे बढ़ के साइक्लोन स्पीड जो होता है 60 टू 90 के बीच होता है, थोड़ा अपर साइड में रहने का हम उम्मीद कर रहे हैं। और इसके साथ साथ इसका प्रभाव में बारिश शुरू हो जाएगा कल से और कल कोस्टल तमिलनाडु में और Puducherry में आइसोलेटेड हेवी रेनफॉल हो सकता है, मगर 26 और 25 तारीख में तमिलनाडु Puducherry में बहुत अधिक बारिश होने का हम उम्मीद कर रहे हैं। जैसे कि कुछ इलाका में heavy to very heavy rainfall हो सकता है और आइसोलेटेड एक्सट्रीमली हेवी रेनफॉल यानी 20 सेंटीमीटर से ज़्यादा बारिश होने का भी उम्मीद किया जा रहा है। सो, ये सभी को देखते हुए हम लगातार इसका अपडेट दे रहे हैं और वार्निंग भी इशू कर रहे हैं। जो मछुआरे हैं वो तुरंत तट पर वापस आ जाना चाहिए और 25 तारीख तक कोई south west Bay of Bengal area में और इसका जो adjoining एरिया है जैसे west central Bay of Bengal, south Andhra Pradesh coast के पास कोई नहीं जाना चाहिए। इसलिए साउथ आंध्र प्रदेश से शुरू करके Tamil Nadu, Puducherry, Sri Lanka area, entire south west Bay of Bengal और adjoining south east and west central Bay of Bengal को मछुआरे 25 तारीख तक नहीं जाना चाहिए।
सर, इस साइक्लोन की वजह से कितने बड़े इलाके में जोरदार बारिश होगी? और अगर हम तमिलनाडु की बात करें तो पूरा तमिलनाडु है या आंध्र प्रदेश की बात करें तो आंध्र प्रदेश का कौन सा इलाका है सर? कुछ स्पेसिफिक सर नाम अगर बता सकें।
इनिशियली इनिशियली जो कोस्टल डिस्ट्रिक्ट है तमिलनाडु का, Puducherry का और इसके साथ साथ जो नेल्लोर और प्रकाशम डिस्ट्रिक्ट से कोस्टल साउथ आंध्र प्रदेश का, वहाँ बारिश शुरू होगा। और इसके साथ साथ रेनफॉल इंटेंसिटी बढ़ते हुए जो इंटीरियर एरिया है, माने इंटीरियर तमिलनाडु, इसके साथ चित्तूर डिस्ट्रिक्ट है जो रॉयल सीमा और अन्य डिस्ट्रिक्ट जो रॉयल सीमा का है, उसमें बारिश बढ़ेगा। स्पेशली पच्चीस तारीख को एंटायर तमिलनाडु में बारिश होगा। छब्बीस तारीख को सबसे ज़्यादा बारिश तेलंगाना रॉयल सीमा एरिया में होने का उम्मीद कर रहे हैं, वहाँ भी एक्सट्रीमली हेवी रेनफॉल हो सकता है। इसके साथ साथ हमारा उम्मीद है कि धीरे धीरे रेनफॉल बेल्ट नॉर्थ ईस्ट की तरफ शिफ्ट होगा और साउथ छत्तीसगढ़ और साउथ उड़ीसा में भी इसके प्रभाव में बारिश हो सकता है।
सर एक आखिरी सवाल है, इसका नाम क्या होगा सर जब ये साइक्लोन बन जाएगा तब?
<laughs> अभी हम बताएंगे, अभी गति का नाम हम दिए हैं, गति भारत का प्रपोज्ड नाम है। इसके बाद आएगा ईरान का प्रपोज्ड नाम, इसका नाम होगा Nivar, N I V A R.
यानी ये ईरान का नाम जो दिया गया है वो साइक्लोन जो है भारत को हिट करेगा। सर आपका
हाँ, अभी हम इसका नाम नहीं देंगे, जब बनेगा तब नाम दिया जाएगा।
तब नाम दिया जाएगा। महापात्रा जी आपका ढेर सारा धन्यवाद तमाम जानकारी देने के लिए, क्योंकि भारत मौसम विभाग की जब हम बात करते हैं तो समय पर अलर्ट देने के लिए मशहूर है और खासतौर पर महापात्रा जी की जब हम बात करते हैं तो इंडिया का साइक्लोन मैन बोला जाता है, यानी पूरी दुनिया में जिस तरीके से सटीक जानकारी देने के लिए महापात्रा जी विख्यात हैं। और जब महापात्रा जी ने अगर कह दिया है कि इन इन इलाकों में यह ना हो, हो रहा है या होने जा रहा है तो आपको तैयार रहना चाहिए और पूरी तैयारी के साथ, क्योंकि साइक्लोन तो आएगा ही है, लेकिन उससे आप बच सकते हो, उससे नुकसान को कम कर सकते हो, तो उसके लिए सभी एजेंसियों को मिलकर काम करना होगा। तो देखते रहिए न्यूज़ स्टेशन, फिर मिलेंगे दोबारा।